अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है। मंदिर निर्माण के पहले चरण यानी चबूतरे का काम पूरा होने के बाद बुधवार से दूसरे चरण के तहत गर्भगृह के निर्माण का काम शुरू होगा। इस मौके पर गर्भगृह का पहला पत्थर स्थापित किया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र न्यास के अध्यक्ष नृत्य गोपाल दास, महामंत्री चंपत राय समेत करीब 250 साधु संत, राजनीतिक हस्तियां और गणमान्य लोग मौजूद रहेंगे। पहले पत्थर के स्थापित होने के बाद साल 2023 दिसंबर तक गर्भगृह का काम पूरा हो जाएगा और उम्मीद है कि 2024 की जनवरी में मकर संक्रांति के दिन रामलला अपने मंदिर में स्थापित हो जाए।
राम मंदिर का सुप्रीम कोर्ट से फैसला भले ही 9 नवंबर 2019 को आया हो, लेकिन मंदिर निर्माण की तैयारियां उन्नीस सौ नवासी से शुरू हो गई थी। उन्नीस सौ नवासी में शिला पूजन, शिलान्यास के साथ सबसे पहले राम भक्तों से ईंट मांगे गए। इसके अगले साल यानी सितंबर 1990 में अयोध्या में विश्व हिंदू परिषद की कार्यशाला की स्थापना की गई। इस कार्यशाला में गुलाबी पत्थर लेकर मंदिर निर्माण के लिए पत्थर तराशने का काम शुरू कर दिया गया। पहले के राम मंदिर के डिजाइन के हिसाब से फैसला आने तक 60 से पैंसठ फीसदी काम पूरा हो गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का राम मंदिर के पक्ष में फैसला आने के बाद डिजाइन में परिवर्तन कर मंदिर के स्वरूप को बड़ा कर दिया गया। ऐसे में अब कुल 40 फीसदी पत्थर का काम पूरा हो सका है। गुलाबी पत्थरों से बनाए जा रहे राम मंदिर का गर्भगृह का काम बुधवार से शुरू हो रहा है। ये पिंक सैंड स्टोन राजस्थान के भरतपुर के बंसी पहाड़ के हैं। इन पर नागर शैली की कलाकृति उकेरी जा रही है। पहले इन पत्थरों का काम पूरी तरह हाथ से होता था, लेकिन अब चूंकि मंदिर निर्माण के काम में तेजी आई है, इसलिए अब मशीनों का इस्तेमाल किया जा रहा है। मंदिर के पुराने डिजाइन में ऊंचाई 128 फुट, चौड़ाई 140 फुट और लंबाई 255 फुट होना था। हालांकि डिजाइन में बदलाव के बाद अब मंदिर की ऊंचाई 161 फुट, चौड़ाई 255 फुट और लंबाई 350 फुट होगी। मंदिर में कुल 4 लाख घन फुट पत्थर लगाए जाएंगे। पहले के डिजाइन में एक लाख पचहत्तर हजार घन फुट पत्थर लगने थे।